नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हर्ष और सभी का स्वागत है Verma Online परिवार में। दोस्तों आज हम लाए हैं मुंगेली जिला का एक रिक्वायरमेंट दोस्तों, जो कि जिला खनिज कार्यालय मुंगेली की तरफ से नोटिफिकेशन निकाला गया है। यहाँ पर देख सकते हो मुंगेली जिला खनिज संस्थान न्यास के लिए कार्यालयीन स्टाफ संविदा भर्ती के लिए विज्ञापन दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों विज्ञापन में क्या क्या दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो कार्यालय मुंगेली जिला खनिज संस्थान न्यास जिला मुंगेली छत्तीसगढ़ कलेक्ट्रेट परिसर परिसर मुंगेली प्रथम तल डीएमएफ शाखा के द्वारा निकाला गया है। तो यहाँ पर देख सकते हो व्यवस्थापक छत्तीसगढ़ जिला खनिज संस्थान न्यास एवं सचिव छत्तीसगढ़ शासन खनिज साधन विभाग मंत्रालय महानंदी नवा रायपुर अटल नगर नवा रायपुर का पत्र क्रमांक एफ सेवन थर्टी फोर के तहत तेईस तीन दो हज़ार के द्वारा स्वीकृत पद संरचना अनुसार छत्तीसगढ़ जिला खनिज संस्थान न्यास 2015 के नियम 26 के उप नियम 4 के तहत मुंगेली खनिज संस्थान न्यास हेतु स्वीकृत पदों की संविदा भर्ती हेतु इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवारों को निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदन द्वारा अपना आवेदन पत्र मात्र पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से या स्वयं उपस्थित होकर कलेक्टर डीएमएफ शाखा जिला Mungeli Chhattisgarh पिन कोड चार नौ पाँच तीन तीन चार के नाम से भेजना है। दोस्तों यहाँ पूर्ण रूप से भरे हुए आवेदन पत्र प्राप्ति होने की अंतिम दिनांक बाईस सात दो हज़ार इक्कीस तक आपको पाँच बजे तक शाम को भेजना है। पोस्ट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर विकास सहायक है, लेखापाल है, सहायक ग्रेड तीन है और भित्त का पोस्ट निकाला हुआ है, जिसमें सब में एक एक पोस्ट है और सहायक ग्रेड तीन में दो पोस्ट है। आयु की बात करें दोस्तों तो 35 वर्ष से लेकर 60 वर्ष तक इसमें मंगा हुआ है। 21 वर्ष से आपका स्टार्टिंग है, उसमें 35 वर्ष, 40 वर्ष और पैंसठ वर्ष दिया हुआ है। दोस्तों उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो पेमेंट की बात करेंगे तो विकास सहायक के लिए पचहत्तर हज़ार रुपये है, लेखापाल के लिए अट्ठारह हज़ार चार सौ बीस रुपये है, सहायक ग्रेड तीन की बात करें तो चौदह हज़ार दो सौ रुपये है और भित्त की बात करें तो ग्यारह ग्यारह हज़ार तीन सौ साठ रुपये है। चयन प्रक्रिया संविदा पर सेलेक्ट यहाँ देख सकते हो कलेक्टर सह अध्यक्ष प्रबंधकारी समिति द्वारा चयनित एवं स्वासी परीक्षण द्वारा अनुमोदित। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो जितना भी आप रहेगा उसमें हंड्रेड परसेंट अंकों का देख सकते हो वेटेज देते हुए साठ अंक और साक्षात्कार में बीस अंक जोड़कर इसी प्रकार से आपका सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों इसमें सबका सिलेक्शन दिया हुआ है, लेखापाल का, सहायक ग्रेड तीन का, भित्त का कैसे सिलेक्शन लेना है इसको आप नियम शर्तें को एक बार पढ़कर ही फॉर्म डाला करो दोस्तों, क्योंकि गलती हो जाने पर अपात्र सूची में आपका नाम रहता है। और फॉर्म का यहाँ पर देख सकते हो कुछ फॉर्म का इस प्रकार से दिया हुआ है, देख सकते हो। इसका डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, उसके बाद आप फॉर्म भेज सकते हो दोस्तों। अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। मिलते हैं दोस्तों ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।